कैसे हो आप सब आज मैं बनाने वाली हूँ गल्खल का खटा मेठा आचार बेसिक से इंक्रीडेंट्स लिए है मैंने उसके लिए उसकी प्रोपर रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ लोगों के साथ एक बात और शेयर करना चाहूँगी कि मेरे 300 सब्सक्राइबर्स कम्पलीट हो चुकी हैं थैंक्यू सो मच पूर लव एंड सपोर्ट ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिएगा लेकिन जो 300 सब्सक्राइबर्स हैं उसको कम्पलीट होने में थोड़ा सा टाइम ल मैं देख सकते मैंने 500 ग्राम गल गल लिया दिया थोड़ासा गूड सा गूड घूर और लाल में टुकड़ों घूपधिया थोड़ासा पानी प्लाइबर्स करते हैं उसको दूर करने के लिए हम इसको लगबग एक या डेड़ मिनट के लिए इसके अंदर ऐसे ही थोड़ा सा पकाएंगे ताकि जो इसका कड़वा पन है वो निकल जाए इजी ली तो अभी देखिए अभी डेड़ मिनट हो चुका है तो मैं ये सारी गलगल एक प्लेट के अंदर निकाल लूँगी और यहां देखिए अभी हम निकालने के बाद इसको गलगल को किसी कोटन के कपड़े से अच्छे से साफ करेंगे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ना रहे निकालने तो अचार खराब होने का डर रहता है बिल्कुल साफ कर लिया है मैंने इसको इसके अंदर बिल्कुल भी मॉश्चर्स नहीं रहना चाहिए अभी हम यहां पे गलगल को काट लेंगे जैसे भी आपको पीसिस चाहिए आप उस शेप में गलगल को काट सकते हैं जितने छोटे आपको पीसिस चाहिए आप वैसे काटें तो अभी गलगल थंडी हो गई थी फिर मैंने सोचा तो अभी मैं इसको पीसिस में काट लेती हूं कि यहां देख सकते हैं मैंने सारी गलगल काट ले हैं तो अभी हम कडाई के अंदर तेल को गरम करेंगे मैंने तेल आधा कब डाला है और अभी मैं डालूंगी इसके अंदर सबसे पहले हींग जो मैंने आधा चमच हींग लिया है वो डालूंगी गैस की फिले में मैंने भी कम कर दिया और यह मेथी दाना लिया है मैंने एक चमच तो इसको भूनेंगे और साथ में डाल देंगे काली मिरच यह मैंने बाद में दरदरा पीस लिया था और अभी हम साथ में डाल देंगे जो मैंने लाल सुखी मिरच मोटे मोटे टुकडों में काट के रखी हैं चाहिए एक चाहिए और इसाद में डाल दूगी इसके अंदर नमक आप अपने टेस्ट के अकोडिंग नमक को डाल सकती हैं तो यहाँ देखे मैने करीब इसके अंदर दो Alm sixth नमक डाला है थोड़ा समय और एड़ करूंगी यानि कि तीन COMMच नमक मैं डाल रही हूं इसके अंदर और अभी हम डालेंगे इसके अंदर। लाल पीसी वह मिरच यह मैंने एक चमच ही डाला है और एक या डेट चमच के करीब हम डाल देंगे इसके अंदर हल्दी आप नमक और मिर्च अपने टेस्ट के अकोडिंग डालिएगा तो अभी हम इसको लो फ्लेम पे ही बूनेंगे अगर हम गैस की आज जो है वो जादा कर देंगे तो ये सारा मसाला जल जाएगा और अच्छा नहीं बनेगा चार और ये साथ में मैंने डाल दिया है गुड़ गुड़ मैंने एक कटोरी ली है यानि की छोटी जो कटोरी होती है तो अभी हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे से गुड़ को आकि ये मैल्ट हो जाए आप चाहें तो गुड़ बाद में भी डाल सकते हैं लेकिन पका लूँगी जब ये अच्छे से पक जाएगा तो मैं गैस बंद कर दूँगी और फारी गलगल कड़ाई के अंदर डाल दूँगी और मैंने भी गैस बंद कर दिया है जो ये नकाल है पुड़ मैंने इसका पानी नहीं निकाला है आप चाहें तो गलगल का पानी पहले निकाल सकते हैं सबी का अपना अपना तरीका होता है अचाहर बनाने का लेकिन मैं अचाहर ऐसे ही बनाती हूं गलगल का अब देख सकते हैं अचाहर बन के तयार है अभी मैं इसको ठंडा होने दूंगी फिर मैं इसको एक कांच के बरतन या बर्नी में डाल लूँगी और इसको तीन चार दिन के लिए रख दूंगी ऐसे ही फिर यह अपना बन जाएगा अल्मोस्ट यह हाफ कुक तो है ही लेकिन और अच्छे से मैल्ट हो जाएगा और चटपटा और खटा मीठा गलगल का अचाहर यह देखिए तैयार है हमारा बस से एक दू दिन में बन जाएगा अच्छे से यह देखिए मैंने इसको एक कांच के जार में डाल लिया है